नमस्कार, दोस्तों, आज का विशे है, यह तीन चीज कोई आपसे नहीं चुड़ा सकता है, विध्या, ज्यान और चरित्र. विध्या क्या है? विध्या is a learning, और a learning process. आप अपने जीवन में कई तरह की विध्या आरजित कर सकते हैं, कई विध्या आप सिख सकते हैं, जैसे गुरसवारी, तीरंदाजी, तेराकी, जोतिश विध्या, अर्षास्त, वनस्पति विध्या, संगीत विध्या, टक्नीकी आदी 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 लर्निंग के माध्यम से जो हम सीखते हैं, पुर्ण रूप से या कुछ गहराईयों तक उसे ही हम ज्ञान कहते हैं, in English we call it knowledge, knowledgeable person याने ज्ञानी पुरुश, लर्निंग and knowledge are very close to each other, विध्या और ज्ञान बाटने से कभी कम नहीं होता है, और ना इसे कोई चुरा सकता है, उसी तरहे चरित्र ये inborn quality है, कुछ हद तक, परंतु चरित्र का पूरा निर्मान, पूरा विकास, उसके आसपास के महौल पर से ही होता है, आपका महौल कैसा है, उस पर भी बहुत निर्बर करता है, चरित्र का निर्मान करने में, विकास करने में, मनुश्य में गुण और अवगुण दोनों ही होते हैं और उसी से उसके चरित्र को पहचाना जाता है जैसे जिस इंसान के पास ज़ादा अच्छे गुण होते हैं वही कहलाता है चरित्रवान अच्छे गुड क्या है अच्छे गुड क्या मतलब ओबिडियेंट आज्याकारी काइन हार्टेट दयालू सहासी ब्रेव दानी नो वन कें इस्टिल दिस थ्री क्वालिटी यह तीन क्वालिटी आपसे कोई भी नहीं चुरा सकता है तो आज का यह मेरा नजरिया विद्ध्या ग्यान और चरित्र यह वो तीन चीज हैं जो आपसे कोई नहीं चुरा सकता है और बाटने से कभी कम नहीं होगा धन्यवाद नम जोश्कार।